बागपत में तेज बारिश आने से हुए गांव में बाढ़ जैसे हालात। लगातार 2 घंटे से चल रही बारिश ने बागपत के आसपास में बाढ़ जैसे हालात देखने को नजर आ रहे हैं। अगर हम आज से 3 दिन पहले की बात करें तो गर्मी ने अपना रिकॉर्ड तोड़ रखा था। गर्मी बहुत ज्यादा थी, लोगों के पसीने नहीं रुक रहे थे, इतनी गर्मी देखने को मिल रही थी। वहीं सोमवार की सुबह दिन निकलते ही आसमान में काले बादल छाने लगे और बारिश ने अपना रिकॉर्ड तोड़ दिया और जमकर बूंदाबांदी शुरू हो गई। देखते देखते बारिश इतनी तेज बढ़ने लगी कि गांव में काफी जल भराव होने लगा। लगातार 2 घंटे से बारिश ने रुकने का नाम नहीं लिया। वहीं बच्चे अपने घरों से निकल बारिश का मजा लेते हुए स्कूल की ओर रुख कर रहे थे। आप वीडियो में देख सकते हैं किस कदर बच्चे पानी से निकल स्कूल की ओर जाते नजर आ रहे हैं। पानी की अगर बात करें तो गांव में सड़कों पर जल भराव काफी देखने को नजर आ रहा है। ऐसा लगता है मानो जैसे बाढ़ आ गई हो। आपको वीडियो में साफ साफ नजर आ रहा होगा कि गांव में कितना जल भराव हो गया है।
और गोड्डे लोग का पानी भर रहा है और बाढ़ बाढ़ के हालात हो रहे हैं।
बाढ़ जैसे हालात हो रहे हैं। तो कितनी देर से पड़ रही है?
सर यहाँ 2 घंटे का
2 घंटे से पड़ रही है लगातार।
बाजार में तो डूबने के हालात हो रहे हैं, यहाँ पर तो कुछ भी नहीं है।
अच्छा, बाजार में ज़्यादा पानी है। अच्छा।
बारिश बंद हो गई है।